हेलो, पिछली वीडियो में हमने HTML की इंट्रोडक्शन के बारे में जाना। आज हम इस वीडियो में HTML tags के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जानेंगे कि HTML tags होते क्या हैं। HTML tag एक साधारण शब्द या अक्षर होता है जो एंगुलर ब्रैकेट, ये एंगुलर ब्रैकेट होती है, से घिरा रहता है। इस प्रकार एक साधारण शब्द या अक्षर और एंगुलर ब्रैकेट से एक HTML tag का निर्माण होता है। नीचे कुछ उदाहरण दिए गए हैं। फॉर्म एक साधारण शब्द है, यहाँ पे हमने फॉर्म लिखा हुआ है, ये एक साधारण शब्द है। HTML document में फॉर्म बनाने के लिए फॉर्म tag का उपयोग किया जाता है। HTML language में फॉर्म tag बनाने के लिए फॉर्म शब्द को लेस देन और ग्रेटर देन के बीच लिखने से HTML form tag का निर्माण होता है, जिसे इस प्रकार लिखा जाएगा। ये देखो, ये ओपनिंग tag है, यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर्म और इसके बाद यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे लगाएंगे हम, ये देखो लेस देन का सिंबल, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद फॉर्म और यहाँ पे ग्रेटर देन का सिंबल। तो ये क्लोजिंग tag बन गया। तो इस तरह से ये फॉर्म tag बनाया जाता है। tag का एक और उदाहरण है, यहाँ पे ये देखो, टेक्स्ट को बोल्ड यानी गहरा करने के लिए बोल्ड tag का इस्तेमाल किया जाता है। बोल्ड tag बनाने के लिए बोल्ड शब्द का मात्र बी को यूज़ किया जाता है। यहाँ बी अक्षर को लेस देन और ग्रेटर देन के बीच लिखा गया है, तो इसे इस प्रकार लिखा जाता है। जैसे यहाँ पे ये देखो स्टार्टिंग tag है, तो स्टार्टिंग tag यहाँ पे लेस देन सिंबल यूज़ किया हुआ है, इसके बाद बी लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे ग्रेटर देन सिंबल यूज़ किया हुआ है और इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट यूज़ करेंगे, इसके बाद यहाँ पे लेस देन और यहाँ पे ये फॉरवर्ड स्लैश ये लगाया हुआ है, इसके बाद बी और इसके बाद ग्रेटर देन यूज़ किया हुआ है। तो इस तरह से यहाँ पे बोल्ड tag यूज़ किया हुआ है। HTML tag को जिस टेक्स्ट पर अप्लाई किया जाता है वह टेक्स्ट उसी tag के नाम से मार्क हो जाता है। अर्थात यहाँ पे हमने लिखा हुआ है पी tag, इसके बाद यहाँ पे कुछ लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे पी tag को बंद किया हुआ है। के बीच लिखा गया टेक्स्ट को ब्राउज़र पैराग्राफ के रूप में पहचानता है, इसलिए ही HTML को मार्कअप लैंग्वेज कहा जाता है। इसके बाद है types of HTML tag. HTML tag के दो प्रकार होते हैं, पहला है paired tag और container tag, या तो हम पेयर tag बोलेंगे या container tag बोलेंगे। दूसरा है singular tag और empty tag, या तो हम singular tag बोलेंगे या empty tag बोलेंगे। तो ये tag के दो प्रकार हैं। इसके बाद यहाँ पे हम करेंगे paired tag और container tag, ये इसकी डेफिनेशन है।
paired tag वे HTML tag होते हैं जिनको जोड़े यानी पेयर में लिखा जाता है। एक पेयर tag के दो भाग होते हैं। पहला ओपनिंग पार्ट होता है जिसे इस प्रकार लिखा जाता है। यहाँ पे ये देखो, ये हमने यहाँ पे बोल्ड tag यूज़ किया हुआ है, ये ओपनिंग tag है। इसके बाद दूसरा भाग क्लोजिंग पार्ट होता है जिसे इस प्रकार लिखा जाता है। ये देखो यहाँ पे ये क्लोजिंग पार्ट है, यहाँ पे हमने लेस देन ये यूज़ किया हुआ है, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद बी, इसके बाद ग्रेटर देन। तो ये एक क्लोजिंग पार्ट है। तो पेयर tag के दो भाग होते हैं, एक ओपनिंग tag, एक होता है क्लोजिंग tag. ये ओपनिंग tag है, ये यहाँ पे क्लोजिंग tag है। इसके बाद है singular tag और empty tag. Singular tag को empty tag भी कहा जाता है। ये tag अकेले होते हैं, singular tag का साथी tag नहीं होता है। उदाहरण के लिए यहाँ पे ये देखो हमने लिखा हुआ है ये बी आर, तो ये जो है बी आर, इसका कोई भी क्लोजिंग tag नहीं है, इसका केवल एक ही tag है। तो जिसका क्लोजिंग tag नहीं होता है उसको बोला जाता है singular tag या empty tag. तो इस वीडियो में हमने HTML tags के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.